हाय, मेरा नाम है सुनील मिश्रा। मैं SuccessCDs की तरफ से mental maths trick का पार्ट थर्ड लाया हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज मैं आपके लिए एक मैजिकल ट्रिक लाया हूँ जिसको सीखने के बाद आप किसी भी Two Digit नंबर जिसकी tens place digit same हो और unit place digit का सम 10 हो, उनको आप आसानी से चुटकियों में मल्टीप्लाई कर पाएंगे। चलिए देखते हैं कैसे हम इन दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे। इन दोनों ही नंबर्स की tens प्लेस की डिजिट है सेम, that means 4, and इन दोनों नंबर्स की unit place की जो डिजिट है उनका सम है 10, that means 3 plus 4 is 10। सबसे पहले हम इन दोनों नंबर्स की unit place digit को मल्टीप्लाई करेंगे, that means 3 into 7, so 3 7 ज़ार होता है 21। आफ्टर that हम इसकी tens place digit जो 4 है इसका सक्सेसर that means 5, इसे आप इसे मल्टीप्लाई करेंगे, 4 5 ज़ार 20, सो 43 into 47 is 2021। चलिए एक और प्रोडक्ट देखते हैं इस कंसेप्ट को बेटर तरीके से समझने के लिए। तो हमारे पास दो नंबर है 26 एंड 24। इन दोनों ही नंबर्स की tens place की डिजिट है सेम, that means 2, and इनके unit place digit का सम है 10। तो सबसे पहले हम इन दोनों नंबर्स की unit place digit को मल्टीप्लाई कर लेंगे, that means 6 into 4, तो 6 4 ज़ार होता है 24। आफ्टर that 2 के बाद आता है 3, सो हम 2 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे, 2 3 ज़ार होता है 6, तो 26 into 24 is 624। चलिए एक और प्रोडक्ट देखते हैं। हमारे पास है 97 एंड 93। तो सबसे पहले हम इन दोनों नंबर्स की जो unit place की डिजिट है इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, that means 7 into 3, तो 7 3 ज़ार होता है 21। इसके बाद जो 9 का सक्सेसर होता है, 9 के बाद आता है 10, तो 9 को हम 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 9 10 ज़ार होता है 90, सो 97 into 93 is 9021। इस ट्रिक को आप एक ऐसे नंबर का स्क्वायर फाइंड करने के लिए यूज कर सकते हैं जिसकी यूनिट डिजिट होगी 5। जैसे हमारे पास है 45 स्क्वायर, सो 45 स्क्वायर को आप लिख सकते हैं 45 इंटू 45। तो सबसे पहले हम इन दोनों नंबर्स की unit place digit को मल्टीप्लाई करेंगे, that means 5 into 5। सो 5 इंटू 5 हमेशा यहाँ पे 25 आएगा अगर आपके पास यूनिट डिजिट में है 5। इसके बाद हम 4 को उसके सक्सेसर से मल्टीप्लाई कर देते हैं, 4 का सक्सेसर होता है 5, सो 4 5 हो गया 20, सो 45 square is 2025। Thanks for watching. If you really find this video helpful, please hit the like button and share to your friends. If you want any specific trick in maths, you can write on comment section. You can also follow us on various social media platform. Links are given in the description box.